नमस्कार प्यारे बच्चों, आप सभी का स्वागत करता हूँ हमारे इस यूट्यूब चैनल में। और आज की जो क्लास है उसमें हम लोग बात करेंगे फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स। ठीक है, थर्मोडायनेमिक्स की सीरीज का जो है ये लेक्चर नंबर एट की हम लोग बात कर रहे हैं और हम लोगों ने जो है इस वीडियो में डिस्कस करना है फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स। ठीक है, तो फर्स्ट लॉ का मतलब क्या होता है, फर्स्ट लॉ के अकॉर्डिंग क्या होता है, it state that, it state that, it state that if heat is given to the system, heat is given to the system, अगर हम किसी सिस्टम को क्या देते हैं, बाहर से हीट देते हैं, क्या देते हैं, बाहर से हीट देते हैं, ठीक है ना, then this heat, then, then it convert, then it convert in other form of energy, other form of energy. तो बेटा क्या है इसमें देखो, जितनी हम लोग बाहर से किसी सिस्टम को हीट देते हैं, मान लीजिए कि मैंने उस किसी भी सिस्टम को जो है ना 50 जूल हीट दे दी, तो जो 50 जूल हीट मैं सिस्टम को दे रहा हूँ, ये जो हीट है ये कन्वर्ट हो जाएगी किसी भी और एनर्जी में, ठीक है ना। हीट एनर्जी अगर मैं दे रहा हूँ तो वो हीट एनर्जी या तो इंटरनल एनर्जी को इंक्रीज करेगी। मान लीजिए कि मैंने 50 जूल एनर्जी किसी सिस्टम को दी है तो वो जो हीट है, एनर्जी है, वो सिस्टम की इंटरनल एनर्जी को इंक्रीज कर देगा अगर वो हीट सिस्टम के अंदर ही रही तो। और कई बार ये हो सकता है कि मान लो हमने हीट दी और उस हीट की वजह से क्या हुआ, गैस जो है वो एक्सपेंड हो गई, उससे जो है कुछ वर्क डन हुआ, तो सिस्टम ने कुछ वर्क डन किया, इस वजह से वो एनर्जी कुछ क्या हो गई, लॉस हो गई है। तो दो तरीके से हम लोग एनर्जी को कन्वर्ट कर सकते हैं। पहला जो है, पहला जो हीट जो होती है कन्वर्ट हो जाती किसी दूसरी फॉर्म ऑफ एनर्जी में। तो पहली जो एनर्जी की जो फॉर्म होती है वो हमारे पास में कौन सी होती है बताओ, हमने बताया कि it increase the, it increase the internal energy, internal energy ये जो होती है इंटरनल एनर्जी को इंक्रीज कर सकती है। कौन, जो हम सिस्टम को क्या दे रहे हैं बाहर से, सिस्टम को बाहर से क्या दे रहे हैं, हीट दे रहे हैं, ठीक है ना। सेकंड नंबर पे क्या होता है, सेकंड नंबर पे होता है work is, work is done by the system. हो सकता है कि जो हीट मैं दे रहा हूँ उस हीट की वजह से गैस एक्सपेंड हो जाए, यानी सिस्टम की जो हीट है वो ट्रांसफर हो जाए वर्क में, और वर्क में क्या क्या होगा उसका, work done by the system, मतलब पिस्टन जो है ऊपर की साइड में मूव करेगा और गैस क्या हो जाएगी बताओ, एक्सपेंड हो जाएगी, ठीक है ना। इंटरनल एनर्जी को कब बढ़ाएगा, जब हीट जो है उस सिस्टम के अंदर रह जाएगी तो। और वर्क डन कब होगा, जब वो हीट जो है वो सिस्टम से बाहर चली जाएगी, तो क्या कहलाएगा, work done is by the system, ठीक है ना, work done by the system होगा यहाँ पे, ठीक है। अब देखो यहाँ पे मान लीजिए कि यहाँ पे हम लोग मान लेते हैं डी क्यू, ठीक है ना, D Q is the heat Heat given to the system, अगर सिस्टम को हमने डी क्यू हीट दी है, कितनी हीट दी है भाई, डी क्यू हीट हम लोगों ने सिस्टम को दी है। नंबर दो पे यहाँ पे लिख रहा हूँ मैं क्या, डी यू, डी यू को हम लोग मानेंगे change in internal energy, internal energy में कितना चेंज होगा बेटा, D U is the change in internal energy. और नेक्स्ट है आपका D W, D W is the work done, work done by the system, work done by the system, ठीक है। तो ये हो गई आपकी टोटल फॉर्म्स एनर्जी की। अब हमने क्या, अ, देखा डेफिनेशन में कि जो हीट जो होती है, जो हीट मैं डी क्यू दे रहा हूँ वो किस किसमें बदल जाती है, वो डी यू प्लस में डी डब्ल्यू। हो सकता है कि जितनी हीट मैंने सिस्टम को दी है वो टोटल हीट जो है वर्क डन में कन्वर्ट हो जाए, यानी जितनी भी हीट मैंने दी वो वर्क डन में क्या हो जाए, कन्वर्ट हो जाए, तो डी यू कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। हो सकता है जितने भी हीट हम देंगे वो इंटरनल एनर्जी को बढ़ा देगा, वर्क डन कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। जैसे मैं आइसोकोरिक प्रोसेस की बात करूं तो आइसोकोरिक प्रोसेस में क्या होता है बेटा, वर्क डन कितना होता है, जीरो होता है, इसलिए डी डब्ल्यू जीरो होगा। तो जितने भी हीट मैं सिस्टम को दूंगा वो कंप्लीट हीट जो है वो सिस्टम की इंटरनल एनर्जी को इंक्रीज कर देगी, ठीक है ना, वर्क डन जीरो है। अगर मैं आइसोथर्मल प्रोसेस की बात करता हूँ तो उसमें डी यू जीरो होता है, आपका डी टी जीरो होता है और डी यू जीरो होता है। उस वजह से जितनी भी हीट मैं दूंगा सिस्टम को वो कंप्लीट क्या हो जाएगी, वर्क में चेंज हो जाएगी। मतलब वहाँ पे आइसोथर्मल प्रोसेस में हीट को कांस्टेंट लेके चलना है, ठीक है ना, उसको टेम्परेचर को कांस्टेंट लेके चलना है, तो उस वजह से इंटरनल एनर्जी भी क्या हो जाएगी, कांस्टेंट रहेगी। तो डी यू कितना आएगा, जीरो आएगा। तो this is called your first law of thermodynamics, इसको फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स बोलते हैं, ठीक है ना। अब फर्स्ट लॉ को जब भी हम लोग यूज करते हैं तो हमको एक प्रॉब्लम अपने को मिलती है। प्रॉब्लम क्या होती है, उस प्रॉब्लम को हम लोग बोलते हैं साइन कन्वेंशन। क्या बोलते हैं भाई, sign convention is the important role. Sign convention कि जब भी हम लोग किसी भी सिस्टम के अंदर जो है हीट देंगे या हीट लेंगे, work done by the system होगा, work done on the system होगा, इंटरनल एनर्जी बढ़ेगी घटेगी, तो उसके, उसके जो साइन कन्वेंशन हैं वो अपने को क्या करने पड़ेंगे, ध्यान में रखने पड़ेंगे। तो सबसे पहले हम लोग याद रखेंगे कि अगर, अगर यहाँ पे होगा work done on the system, work done on the system होगा तो हम कहेंगे it is taken as a taken as a negative. Work done on the system क्या होगा, नेगेटिव होगा। सिमिलरली क्या बोलेंगे, work done by the system, system खुद वर्क करेगा तो वॉल्यूम एक्सपेंड होगा, तो वॉल्यूम बढ़ेगी, तो वहां पे क्या होगा, टेकन एज ए नेगेटिव की जगह क्या आएगा, पॉजिटिव। यानी वर्क डन जो है पॉजिटिव कब होगा और नेगेटिव कब होगा वो हमको पता होना चाहिए, ठीक है ना। पहली बात तो ये वाली होगी, ठीक है ना। अब देखिए अगर मैं सेकंड साइन कन्वेंशन क्या है, if heat is given to the system, if heat is given takes taken as a positive. अगर मैं सिस्टम को हीट दे रहा हूँ तो हम लोग मानेंगे उसको positive. If heat is, heat is drawn, heat को हम क्या कर रहे हैं, निकाल रहे हैं, तो वहाँ पे लिखेंगे टेकन एज नेगेटिव। अगर किसी सिस्टम को हीट हम दे रहे हैं तो वहाँ पे हीट को पॉजिटिव मान लेंगे। मान लीजिए कि मैंने सिस्टम को 50 जूल हीट दी है तो वो पॉजिटिव लेके चलेंगे, और मान लो कि 50 जूल हीट मैंने निकाल ली है तो उसको हम लोग नेगेटिव लेके चलेंगे। तो ये हो जाएगा आपका heat is given to the system और heat is drawn from the system taken as positive and negative simultaneously, ठीक है ना। अब नेक्स्ट जो आपका है तीसरे नंबर पे क्या होता है, अगर हम लोग क्या करेंगे टेम्परेचर को बढ़ाएँगे, ठीक है ना। तो यहाँ पर लिख रहे हैं if temperature is increase, if temperature is increase, temperature is क्या होगा increase, then D U is, D U is also increase, D U भी क्या होगा बताओ, इंक्रीज होगा। सिमिलरली क्या होगा, if temperature is, if temperature is decrease, अगर टेम्परेचर डिक्रीज हुआ तो क्या होगा, then आपका डी यू क्या होगा बताओ, डी you is decrease, तो डी यू आपका डिक्रीज हो जाएगा, ठीक है। ये अपने को साइन कन्वेंशंस ध्यान रखने हैं। मैं एक बार फिर से रिपीट करता हूँ साइन कन्वेंशंस। अगर work done on the system हुआ, मतलब वर्क डन सिस्टम के ऊपर हुआ, मतलब गैस कंप्रेस हो रही है, गैस अगर कंप्रेस होती है बेटा तो उसकी वॉल्यूम डिक्रीज हो जाएगी, और वॉल्यूम डिक्रीज होगी तो V two minus V one क्या होगा बताओ, नेगेटिव होगा, तो वहाँ पे वर्क डन नेगेटिव कहेंगे। और वर्क डन पॉजिटिव कब होगा, जब बाय the system होगा, मतलब गैस एक्सपेंड होगी तो वॉल्यूम बढ़ेगी, तो final volume minus initial volume क्या होगी, पॉजिटिव आएगी, वर्क डन पॉजिटिव आएगा। सेकंड वन बोल रहा है कि अगर हीट दे रहे हैं सिस्टम को, heat is given to the system taken as a, taken as a positive, और heat is drawn from the system it is taken as a negative. Heat निकाल रहे हैं तो नेगेटिव और दे रहे हैं तो पॉजिटिव। नेक्स्ट आपका temperature is increase then D U is increase. अगर टेम्परेचर इंक्रीज हो गया, अगर टेम्परेचर बढ़ गया उस केस में इंटरनल एनर्जी बढ़ जाएगी, और टेम्परेचर अगर आपका घट गया तो इंटरनल एनर्जी भी क्या हो जाएगी, घट जाएगी। This is your sign convention for first law of thermodynamics, ठीक है ना, ये अपने को ध्यान रखना, ठीक है। अब देखो फर्स्ट लॉ जो है आपका फर्स्ट लॉ, उसको हम लोग क्या करते हैं, अलग अलग प्रोसेस में क्या करते हैं, स्टडी करते हैं, ठीक है। देखो यहाँ पे मैं मान के चल रहा हूँ फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स, ठीक है, फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स। तो यहाँ पे लिखेंगे फॉर आइसोथर्मल प्रोसेस। अगर प्रोसेस आपका कैसा है, आइसोथर्मल प्रोसेस है, तो उसमें फर्स्ट लॉ को कैसे मानेंगे, तो आइसोथर्मल में क्या होता है, डी टी बराबर क्या होता है, बराबर जीरो होता है, मतलब डेल्टा टी या डी टी कितना होता है बताओ, जीरो होता है। तो पहला लॉ क्या कहता है, D Q is equal to D U plus का डी डब्ल्यू। अगर डी टी जीरो है तो डी यू भी क्या होगा बताओ, जीरो होगा। यानी जब टेम्परेचर कांस्टेंट है तो इंटरनल एनर्जी भी क्या होती है, टेम्परेचर पे ही डिपेंड करती है, तो वो भी क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। तो यहाँ पे जीरो पुट कर दीजिए, that is equal to क्या होगा, डी डब्ल्यू। यानी हम, हम लोग क्या बोलेंगे, in isothermal process the total heat given to the system is completely transfer या फिर completely change into work done.
जितनी भी हीट हम लोग दे रहे हैं वो कंप्लीट हीट जो है वर्क डन में चेंज हो जाएगी, यानी कुछ भी एनर्जी जो है उसकी इंटरनल एनर्जी जो है चेंज नहीं होगी because this is isothermal process, ठीक है ना। ये अपने को आइसोथर्मल ध्यान रखना है, ठीक है। नंबर दो पे आपका कौन है, नंबर दो पे प्रोसेस है आपका एडियाबैटिक प्रोसेस। एडियाबैटिक प्रोसेस, तो एडियाबैटिक प्रोसेस में क्या होता है आपको पता है, D Q is equal to क्या होता है, जीरो होता है। तो यहाँ पे D Q is equal to कितना होगा, डी यू प्लस का कितना होगा, डी डब्ल्यू होगा। तो यहाँ पे बोलेंगे is equal to zero, that is equal to D U is equal to minus का डी डब्ल्यू, है ना। इंटरनल एनर्जी जो है वो नेगेटिव भी हो सकती है और पॉजिटिव भी हो सकती है। वर्क डन आपका नेगेटिव भी हो सकता है और पॉजिटिव भी हो सकता है। अगर वर्क डन जो है आपका, वर्क डन जो है वो ऑन the system है तो इंटरनल एनर्जी जो है वो क्या होगी, गिवन टू द सिस्टम, ठीक है ना। क्लियर बात समझ में आ गई। तो ये वाला जो है D U is equal to minus का डी डब्ल्यू, यानी जितने भी हम लोग हीट दे रहे हैं वो कंप्लीट क्या हो जाएगी, उसकी इंटरनल एनर्जी में क्या हो जाएगी, कन्वर्ट हो जाएगी, ठीक है ना। तो आइसोथर्मल एडियाबैटिक प्रोसेस में जो है D U is equal to क्या होता है, माइनस डी डब्ल्यू हो जाता है, ठीक है। यानी इसका मतलब गैस एक्सपेंड होगी तो डी डब्ल्यू क्या होगा, पॉजिटिव होगा। गैस एक्सपेंड हो रही तो डी डब्ल्यू क्या होगा, पॉजिटिव होगा। ये वाला वर्क डन जो आपका कैसा होगा, बाय the system जो है क्या होगा, पॉजिटिव होगा, एक्सपेंड होगी तो उस केस में डी यू क्या हो जाएगी बताओ, नेगेटिव हो जाएगी, ठीक है ना। नेक्स्ट आपका कौन सा प्रोसेस है, आइसोकोरिक प्रोसेस नंबर थ्री पे। तो आइसोकोरिक प्रोसेस जो होता है उसमें हम जानते हैं कि डेल्टा यानी D V is equal to क्या होता है, D V is equal to कितना होता है, जीरो, मतलब वॉल्यूम का चेंज जीरो होता है। तो यहाँ पे क्या आएगा, D Q is equal to D U plus का पी डी वी, ये कितना है, जीरो है, तो वर्क डन भी कितना होगा बताओ, जीरो हो जाएगा। तो यहाँ पे आएगा डी यू, यानी आइसोकोरिक प्रोसेस में भी क्या होता है, D Q is equal to क्या होता है, डी यू होता है। जितने भी हम लोग हीट दे रहे हैं सिस्टम को आइसोकोरिक में भी, वो कंप्लीट हीट जो है किसमें कन्वर्ट हो जाएगी बेटा, वो आपकी वर्क डन उसकी इंटरनल एनर्जी में क्या हो जाएगी, कन्वर्ट हो जाएगी, ठीक है ना। अब नेक्स्ट आपका कौन सा है, आइसोबारिक प्रोसेस। आइसोबारिक प्रोसेस में क्या होता है, आपका जो प्रेशर कांस्टेंट होता है तो D P is equal to zero होगा, तो वहाँ पे आपका D Q is equal to क्या रहेगा, डी यू प्लस का डी डब्ल्यू, मतलब सेम फॉर्मूला लेके चलना है, उसमें चेंजमेंट नहीं होगा, ठीक है। अब देखिए हम लोग क्या करते हैं, एक दो छोटे छोटे प्रोसेस और हैं वो हम लोग जान लेते हैं। साइन कन्वेंशन जो आपको समझ में आ गए होंगे। अब जो है कुछ प्रोसेस और लेके चल रहे हैं, जैसे कि आपका पहला ही प्रोसेस कौन सा है, साइक्लिक प्रोसेस। कैसा है, साइक्लिक प्रोसेस है। तो साइक्लिक प्रोसेस में हम जानते हैं, साइक्लिक प्रोसेस जो है उसमें हम लोग नंबर चार हम जानते हैं कि साइक्लिक प्रोसेस में डेल्टा यू कितना होता है, जीरो होता है, मतलब डी यू कितना होगा, जीरो। साइक्लिक प्रोसेस वो होता है जो वापस अपनी उसी सिचुएशन में, पोजीशन में आ जाए, इनिशियल स्टेट में आ जाए। इसका मतलब घूम के वहीं पे आ गए तो इनिशियल स्टेट में उसकी इंटरनल एनर्जी में कोई चेंज नहीं आया, तो D U is equal to zero. तो यहाँ पे क्या आएगा, D Q is equal to कितना होगा, डी डब्ल्यू, ठीक है ना। तो जितने भी हीट दी जाएगी सिस्टम को वो कंप्लीट क्या हो जाएगी, कन्वर्ट हो जाएगी किसमें, वर्क डन के अंदर हो जाएगी, ठीक है ना। अब आपका आता है क्या, मेल्टिंग प्रोसेस। क्या होता है, मेल्टिंग प्रोसेस। नंबर पाँच पे जो है Melting process. Melting process का मतलब क्या होता है? मेल्टिंग प्रोसेस एग्जाम्पल होता है किसका? आइडियाबैटिक प्रोसेस का। मेल्टिंग प्रोसेस के दौरान जो है वो डीवी क्या होती है बताओ? जीरो होती है। तो डी डब्ल्यू कितना होता है बताओ? P D V that is equal to zero. यानी मेल्टिंग प्रोसेस में वॉल्यूम क्या होती है? कांस्टेंट होती है। वॉल्यूम कांस्टेंट होती है तो डी वी कितना होगा? जीरो होगा। तो पी डी वी कितना होगा? जीरो। वर्क डन भी कितना हो जाएगा बताओ? जीरो हो जाएगा, ठीक है ना। ये क्या हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। तो डी क्यू बराबर क्या होती है? हीट जो होती है मेल्टिंग प्रोसेस में वो क्या होती है? M into L. M into L का मतलब where M is the mass and L is the latent heat. L कौन सी हीट होती है? लेटेंट हीट होती है। तो D Q is equal to D U plus D W. तो डी यू प्लस का डी डब्ल्यू तो जीरो होता है, that is equal to D Q that is equal to M L that is equal to D U बराबर कितना है? एम एल। यानी जो इंटरनल एनर्जी में चेंज होगा वो किसके बराबर होगा? वो होगा आपका मास एंड, अ, यहाँ पे आ गया लेटेंट हीट का फॉर्मूला, ठीक है ना। एम इंटू क्या होगा? एल हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट आपका कौन सा है? बॉइलिंग प्रोसेस। कौन सा है नंबर छः पे? बॉइलिंग प्रोसेस है। तो बॉइलिंग प्रोसेस में क्या होगा बताओ? बॉइलिंग प्रोसेस में जो है आपका डी क्यू तो क्या रहेगा बताओ? एम एल ही रहेगा। डी क्यू तो एम एल ही रहेगा, हीट में चेंज तो एम एल रहेगा, लेकिन जो आपका डी यू है, डी डब्ल्यू जो है आपका वो कितना होगा? P into D V that is equal to P into V two minus का वी वन होगा। तो यहाँ पे आएगा D Q is equal to D U plus का डी डब्ल्यू। तो यहाँ से अपने को क्या चाहिए? डी डब्ल्यू चाहिए। तो डी डब्ल्यू क्या होगा? डी क्यू माइनस का डी यू। तो डी क्यू कितना है? एम एल माइनस का डी यू कितना बताओ? P into V two minus का V one. This is your work done in the boiling process. Boiling process में जो है इतना वर्क डन होगा, ठीक है ना। तो ये थे आपके कुछ important first law of thermodynamics की इंपॉर्टेंट एप्लीकेशंस की कौन कौन से प्रोसेस में जो है फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स कैसे कैसे वर्क करता है, ठीक है ना। अब हम लोग क्या करेंगे, एक मोस्ट इंपॉर्टेंट डेरिवेशन इस चैप्टर का, जिसको हम लोग बोलते हैं क्या, जिसको हम लोग बोला करते हैं relation between CP and CV, ठीक है ना। बहुत इंपॉर्टेंट है relation between CP and CV. आप जानते हैं सीपी सीवी क्या होते हैं? सीपी का मतलब होता है specific heat at constant pressure और सीवी का मतलब होता है specific heat at constant volume, ठीक है ना। इन दोनों को हमको पहले से हम लोग क्या करते हैं, इसको जानते हैं, ठीक है ना। Specific heat constant volume and pressure, ठीक है। इन दोनों के बीच में रिलेशन चाहिए अपने को। पहले एक रिलेशन हम लोग जानते हैं सीपी बाई सीवी क्या होता है, बराबर गामा होता है, जो कि हमेशा एक से क्या होता है, बड़ा होता है। अब हमें दोनों के बीच में क्या चाहिए, रिलेशन चाहिए। तो हम लोग मान लेते हैं कि consider a gas, consider a gas is taken as constant pressure, यानी पहले मैं कोई गैस मान रहा हूँ, उसको कांस्टेंट प्रेशर पे मान रहा हूँ, तो उसकी स्पेसिफिक हीट क्या होगी, CP that is equal to N into C P into D D T, ठीक है ना। N C P D T constant आपका एन ये जो आपका क्या आएगा D Q is equal to क्या होगा, N C P D T, है ना। C P is the constant pressure के ऊपर जो क्या आएगी आपकी स्पेसिफिक हीट आ जाएगी, ठीक है ना। सिमिलरली अगर मैं यही चीज़ कांस्टेंट, अ, प्रेशर के बजाय कांस्टेंट वॉल्यूम पे मानूं तो क्या लिखोगे, कांस्टेंट वॉल्यूम पे लिखना हो तो आप लिखोगे D Q is equal to क्या होता है, N C V D T, equation number first. तो कांस्टेंट हीट के, अ, कांस्टेंट वॉल्यूम के ऊपर जो है जो हीट है वो क्या फॉर्मूला होगा, D Q is equal to N C V और डी टी हो जाएगा, ठीक है ना। अब देखो यहाँ पे क्या होगा, कांस्टेंट वॉल्यूम में तो डी वी कितना होगा बताओ, जीरो होगा। डी वी कितना होगा बताओ, जीरो होगा। डी वी जब जीरो हो जाएगा तो यहाँ पे डी क्यू, डी डब्ल्यू कितना होता है बताओ, डी डब्ल्यू होता है आपका P into D V that is equal to zero, मतलब कोई भी वर्क डन करना नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे डी क्यू की वैल्यू आपको पता है, डी क्यू is equal to कितना होता है, D U plus D W, तो D Q is equal to आपका आएगा डी यू प्लस का डी डब्ल्यू, और डी क्यू कितना बताओ, N C V D T that is equal to D U कितना है, डी यू तो डी यू रहेगा, ये बराबर जीरो हो जाएगा। तो D U, D U is equal to कितना आएगा बताओ, N C V D T, D U बराबर कितना आ गया बताओ, N C V D T हो गया। अब सेम कहानी रिपीट करते हैं, consider, consider same gas, same gas का मतलब वही गैस लेके चलनी है, is taken under, taken as constant, constant pressure. अगर मैं इसी गैस को कांस्टेंट प्रेशर पे लेके चलूँ तो क्या होगा, D Q is equal to होगा आपका N C P D T. D Q की जगह क्या ले लेंगे, डी, डी क्यू डैश मान लेंगे, तो D Q dash is equal to कितना होगा बताओ, एन सी पी क्या हो जाएगा बताओ, डी टी हो जाएगा, ठीक है ना। डी डब्ल्यू के डैश कितना होता है बताओ, D W dash is equal to P into D V. Work done तो क्या होगा वही होगा सेम, लेकिन इस बार आपका आइसोबारिक प्रोसेस है, आइसोबारिक में वर्क डन जीरो नहीं होता, आइसोकोरिक में वर्क डन कितना होता है बेटा, जीरो होता है। तो D W dash is equal to क्या आएगा, पी डी वी, तो डी क्यू डैश कितना आएगा बताओ, D Q dash is equal to D U dash plus का कितना आएगा, पी डी वी आएगा, ठीक है ना। तो डी क्यू डैश की वैल्यू तो पता अपने को, तो ये हो गया आपका N C P D T और माइनस का कितना आएगा P D V that is equal to D U dash, equation number third आ जाएगा। तो डी यू डैश क्या मतलब internal energy D U dash is equal to N C P D T minus का कितना आएगा बताओ, पी डी वी आएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे छोटी सी बात अपने को ध्यान रखनी है, क्या ध्यान रखनी है यहाँ पे, ये जो है डी यू डैश और ये डी यू, भाई अगर आपका डी यू डैश और डी यू क्या मान लो सेम मान लो, if D U is equal to D U dash, ये दोनों क्या है कांस्टेंट जो है, अ, इंटरनल एनर्जी वो क्या रहेगी बताओ, कांस्टेंट रहेगी दोनों केस में। तो डी यू बराबर कितना आ गया, डी यू डैश, ठीक है ना, क्योंकि दोनों को हम लोग क्या कर रहे हैं कांस्टेंट टेम्परेचर के ऊपर क्या कर रहे हैं एक्सपेरिमेंट को कर रहे हैं। तो यहाँ पे D U dash is equal to D U आ जाएगा, तो यहाँ पे उठा के क्या कर दो, डी यू डैश की जगह क्या कर दो N C V D T, तो यहाँ पे आएगा N C P D T minus का P D V is equal to N C V और डी टी, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ पे क्या करना है, इसको सोल्व ही करना है बस, पी डी वी को यहाँ पे ले आओ प्लस का हो जाएगा, तो P D V is equal to यहाँ पे लिखेंगे N C V D T minus का एन सी पी और डी टी, यहाँ पे कॉमन आ रहा है एन कॉमन आ रहा है, तो यहाँ पे आएगा सी वी माइनस का सी पी इंटू कितना आएगा डी टी is equal to कितना आएगा पी इंटू डी वी, ठीक है ना। तो यहाँ पे आएगा N C P D T, N C P D T माइनस का N C V D T, ठीक है ना। कुछ गड़बड़ कर रहे हैं, यहाँ पे आपका N, N C P D T minus का P D V is equal to D U dash, तो N C P D T minus का P D V is equal to D U dash, और डी यू डैश कितना होगा, N C V D T हो जाएगा। क्या हो जाएगा, N C V D T हो जाएगा। तो N C P D T minus का P D V is equal to N C V D T, ठीक है। तो भाई इस पी डी वी को मैं इधर लेके जाऊंगा तो यहाँ पे कौन आएगा, सी पी आएगा, और यहाँ पे कौन आएगा बताओ, सी वी आएगा। तो यहाँ पे लिखेंगे सी पी माइनस का सी वी, ठीक है ना। और यहाँ पे क्या है, पी डी वी। अब हम जानते हैं P V is equal to कितना होता है बताओ, आर टी होता है। तो यहाँ पे P D V is equal to कितना होगा बताओ, आर डी टी होगा। तो यहाँ से पी डी वी की जगह क्या कर दो, आर डी टी पुट कर दो। तो यहाँ पे आएगा R D T is equal to N into C P minus C V into D T. D T से डी टी कैंसिल हो गया, तो यहाँ पे आ गया R is equal to C P minus का सी वी। अगर मान लो नंबर ऑफ मोल्स कितने मान लो, वन मान लो, तो आर इज इक्वल टू क्या आएगा, C P minus C V. R बराबर क्या आएगा भाई, सी पी माइनस का सी वी आएगा। ये आपका क्या हो गया, रिलेशन हो गया। जैसा कि हम जानते हैं कि C P minus C V is equal to R, R की वैल्यू पॉजिटिव आ रही है तो हम लोग बोलेंगे C P greater than C V. C P हमेशा सी वी से बड़ा होता है, इसलिए हमने कहा था कि सी पी बटे सी वी जो होता है हमेशा ग्रेटर देन वन होगा। गामा की वैल्यू क्या होती है, हमेशा एक से बड़ी होती है, ये अपने को ध्यान रखना है, ठीक है ना। तो this is the relation, ये आपका क्या है, रिलेशन है, अ, किसके बीच में, सी पी और सी वी के बीच में, सी पी एंड सी वी के बीच का रिलेशन आएगा आपका ये वाला ग्रेटर देन वन, ठीक है। अब इसको मिटा देते हैं। अब देखो यहाँ से एक छोटी सी चीज़ अपने को ध्यान रखनी है। ये बोल रहा है कि अगर हमारे पास एक मिक्सचर ऑफ गैस है, क्या है, मिक्सचर ऑफ गैस है, तो गैस का जो मिक्सचर होगा दो गैस का, तो उनकी बताइए उनकी जो टोटल जो इंटरनल एनर्जी कितनी होगी। तो यहाँ पे बोलेंगे mixing of, mixing of gas. तो हमने बोला पहली जो गैस है उसकी हीट कितनी आएगी, D Q is equal to कितनी आएगी आपकी, D Q one is equal to, यहाँ पे बोलेंगे N C V D T, ठीक है ना, क्या बोलेंगे, N C V D T. तो D Q dash is equal to कितना होगा, N C V one into कितना आएगा, डी टी, ठीक है ना। हीट पहले वाले की डी क्यू वन मान लो, D Q one is equal to कितना होगा, N C V D T, ठीक है ना। ये क्या होती है, डी यू के बराबर होती है। ये आपकी कौन सी एनर्जी है बताओ, internal energy. D U dash is equal to कितना है, N one C V one बराबर डी टी। यहाँ पे डी यू टू बताओ कितना आएगा, सिमिलरली कितना होगा, N C V two into कितना होगा, डी टी होगा। अगर मुझे टोटल चाहिए तो टोटल क्या होगी, D U is equal to आपका डी यू वन प्लस का कितना होगा, डी यू टू हो जाएगा। दोनों को जोड़ोगे तो क्या होगा बताओ, N C V one D T plus में कितना होगा, N C V two into कितना हो जाएगा बताओ, डी टी हो जाएगा। यहाँ से कॉमन क्या आ रहा है, सी वी वन प्लस का सी वी टू। यहाँ पे एक काम कर लीजिए, पहले वाले के number of moles N one, दूसरे वाले के एन टू मान लीजिए, तो यहाँ पे एन वन यहाँ पे एन टू, तो कॉमन क्या आएगा, D U is equal to आएगा N one C V one plus का N two C V two into में कितना आएगा, डी टी आएगा। तो ये कॉमन आ गया यहाँ पे। तो ये है आपका N one C V one plus का N two C V two D T, ठीक है ना।
अब ये बोल रहा है कि हमारे हिसाब से जो है, हमारे हिसाब से जो है, अगर दोनों की जो स्पेसिफिक हीट है, अलग अलग स्पेसिफिक हीट थी सी वी वन और सी we to, अगर दोनों को मिक्स कर देंगे तो एक ही हीट आएगी। तो यहाँ पे बोलेंगे D U is equal to N one plus का एन टू और यहाँ पे सी we into क्या आएगा डी टी। सी वी मैंने बाहर निकाल लिया, अगर दोनों की सेम होगी तो मैंने बाहर मान के क्या कर लिया, सी वी मान लिया इसको। तो ये हो गया D U is equal to N one plus N two into C V into क्या हो जाएगा आपका डी टी हो जाएगा, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ से क्या करते हैं, यहाँ पे जो डी यू की वैल्यू है वो ये वाली है, इक्वेशन नंबर सेकंड। तो ये होगी आपकी एन वन प्लस का एन टू इंटू क्या होगा सी we into क्या होगा डी टी, और अलग अलग कितनी होती थी बताओ, N one C V one D T plus का N two C V two D T, ठीक है ना। यहाँ से क्या करो, एन वन प्लस का N two into C V into D T that is equal to N one C V one plus का N two C V two into में कितना है डी टी, डी टी से डी टी कैंसिल कर दीजिए। यहाँ से सी वी निकालना है, सी वी क्या आएगा बताओ, N one C V one plus का N two C V two upon में एन वन प्लस का N two. This is your C V, specific heat at constant volume, specific heat at constant volume आपका आ जाएगा, ठीक है ना। ऐसे अपने को निकालनी है स्पेसिफिक हीट, ठीक है। अब सी पी आ गई, सी वी आ गई तो सी पी निकालना बहुत आसान है। C P minus C V is equal to क्या होता है, आर होता है। तो सी पी बराबर क्या होगा बताओ, सी वी प्लस का आर हो जाएगा। सी पी बराबर क्या होगा, सी वी कितना है, सी वी है आपका N one C V one plus का N two C V two upon में कितना है, एन वन प्लस का एन टू और प्लस में कौन है, आर है। जब हम लोग इसको सोल्व करते हैं, हमारे, हमको क्या करना है, इसको सोल्व करना है एलसीएम लेके, तो हमारे पास में क्या रिजल्ट मिलता है लास्ट में सीपी का, सीपी का मिलेगा सेम टू सेम रिजल्ट मिलेगा, N one C P one plus का N two C P two upon में कितना है, एन वन प्लस का क्या है, एन टू, वो क्या है, एन वन प्लस का क्या बताओ, एन टू, ठीक है ना, एन वन प्लस का एन टू है। तो this is your mixing of gas के लिए सी पी सी वी की वैल्यू है। आज की वीडियो में जो है इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में हम लोग फिर आपसे मिलेंगे, तब तक के लिए thank you, have a nice day.